नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूटूब चानल पर दोस्तों बिना कुछ करे कोई हमारे वश में हो जाए ऐसा सुना है नहीं ना, लेकिन ऐसा होता है आज एक ऐसा तरीका जिसमें आपको कुछ भी करने की ज़रुत नहीं है और सामने वाला आपके वश में सिर्फ उसके सामने जाना है और तीन शब्दों को बोलना है ये ऐसे जादोई शब्द हैं जिनें बोलते ही वो आपके वश में हो जाएगा फिर चाहें वो कोई भी हो, वो आपका प्रेमी हो, आपकी प्रेमी का हो आपका खोया हुआ प्यार हो आपका पती हो जो आप किसी और और अ Rapha के चक्र में पढ़ गया है पराईस्त्री के चक्र में पढ़ गया है और घर परिवार पर बच्चों पर ध्यान नहीं देता तो क्या किया जाए? तो इस विधी का प्रियोग किया जाए? वो आपके सामने जबाएं तीन शब्दों का प्रियोग आप उनके सामने करें और वो देखें किस तरह ये तीन शब्द अपना असर दिखाते हैं या यूं कहूं कि अपना जादू दिखाते हैं और वो व्यक्ति आपका होकर रह जाता है तो आईए बताते हैं कि आपको करना क्या है दर्श को जब आप रात को सोते हैं उसके बार जब आप सुबा उठें सुबा उठने से लेकर उस व्यक्ति के सामने उन शब्दों को बोलने तक आपको अपने मन में उस व्यक्ति के बारे में ही सोचना है सिर्फ उस व्यक्ति का ध्यान करना है उसके बारे में सोचना है और जब आप उस व्यक्ति के सामने जाएं तो उसके सामने अपने मन में इन तीन शब्दों को बोल दीजिए और तीन बार बोलना है इस बात का भी ध्यान रखेगा तीन बार इन तीन शब्दों को बोलने पर वो व्यक्ति पूरी तरह आपका हो जाएगा तो आईए बताते हैं कि वो अचूक शब्द वो जादूई शब्द है क्या जिनके जरिये आप किसी को अपना बना सकते हैं और वो शब्द है कली-कली वस्भो जी हां सिर्फ ये तीन शब्द कली-कली वस्भो ये तीन शब्द जब तीन बार आप उस व्यक्ति के आगे बोल देंगे उसके बार आप अपने कारे में लग जाईए अपने सिर्फ आपके साथ अपना जीवन व्यतीत करना चाहता है आप जो कहेंगे वो से सत्ते लगेगा बाकि सारी दुनिया उसे जूट लगेगी आपकी बातों पर ही वो रिश्वास करेगा और सबकी बाते उसे बेबुनियात लगने लगेगी अगर आप चाहते हैं ऐसा हो तो इस विधी का प्रियोग कीजिए उस सामने वाले व्यक्ति को जिसे आप त्यार करते हैं उसे अपना बनाईए तो दोस्तों इस विधी को करने में या कोई ऐसी विधी जो आप वशीकरन की करना चाहते हैं आप से नहीं हो रही है तो दोस्तों आपकी स्क्रिन पे जो नंबर दिखाया जा रहा है उस नंबर पे कॉल करें गुरूजी से बात करें अपनी समस्या बताएं समधान लें और अपने जीवन को खुश हाल बनाएं और अपने आपको एक खुश नुमासें दिगी दे मुझे दीजे इजाज़त जय माता दी